सबसे पहले तो आप सभी को प्रणाम। आज आ, मैंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस अपने आवास पर बुलाई है, इसका कारण है कि उत्तर प्रदेश सरकार आदरणीय योगी जी के नेतृत्व में, केंद्र सरकार आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में सबका साथ, सबका विकास, सबके विश्वास के लिए काम कर रही है। और पिछले पाँच वर्ष के कार्यकाल में और एक वर्ष ये होने को छह वर्ष में सभी को साथ लेकर पूरे विधानसभा क्षेत्र में किसानों के हित में कार्य किए गए। और जैसा कि आप लोग भी जानते हैं, गंगा मेला तिगरी को सरकारी कराया गया, गजरौला में कृषि विज्ञान केंद्र की स्थापना किसानों के लिए कराई गई और अपनी फ़सल को मंडी तक लाने के लिए धनौरा शेरपुर रोड का चौड़ीकरण, धनौरा अप्सरा बंगर रोड का चौड़ीकरण और गजरौला से लेकर मुंडा मुकारी मार्ग का चौड़ीकरण और साथ ही जो अनेकों गाँवों को संपर्क मार्ग जहाँ पर किसान अपनी फ़सल को मंडी समिति या चीनी मिल तक लाने में परेशानियाँ होती थी, उन मार्गों का निर्माण किया गया, किसानों के हित में कार्य किए गए। देश के प्रधानमंत्री जी ने किसान सम्मान निधि और जो अनेकों समस्याएँ आ रही थी उन सब के लिए समाधान किया गया। लेकिन कुछ लोग मेरी छवि को धूमिल करना चाहते हैं। मेरी, मेरा कार्य पिछले पाँच वर्ष में भी मैं मीडिया के माध्यम से कहना चाहता हूँ कि पिछले पाँच वर्ष में और अभी तक मैंने कोशिश की कि जिस जो मेरी पार्टी का संकल्प है अंत्योदय, जो मेरे सरकार का आदरणीय मोदी जी, योगी जी के नेतृत्व में सरकार चल रही है कि सभी को योजनाओं का लाभ मिले, उसी के अनुसार काम किया है। और इस छह वर्ष के लगभग कार्यकाल में ना तो मैंने किसी की भूमि पर कब्जा किया, ना मैंने कहीं पर जो दलाल प्रवृत्ति के लोग थे उनको शरण देने का काम किया, और जो माफिया और गलत प्रवृत्ति के लोग जो संचालित करना चाहते थे उनसे दूरी बना करके रखी। तो उनको पीड़ा कई बार ये होती है कि उनका साथ मैं नहीं देता हूँ, गरीब आदमी के साथ जो अंत्योदय के लिए हमारी सरकार काम कर रही है, जिस संकल्प के साथ यहाँ पर विधायक मुझे दोबारा बनाया, पहली बार बनाया, फिर दोबारा बनाया, उसी संकल्प के साथ मैं कार्य कर रहा हूँ और आगे भी करता रहूँगा। यदि गरीब पर कहीं आंच आती है, किसी गरीब किसान को यदि पीड़ा होती है, तो क्षेत्रीय विधायक के नाते मैं बिल्कुल जात पात धर्म इन सारे चीजों से ऊपर उठकर मैं निश्चित तौर पर उस पीड़ित व्यक्ति का साथ दूँगा जिसके साथ अन्याय हो रहा है। तो कल ये जो अभी अखबार के माध्यम से एक अखबार में ये फोटो छपा है, हिंदुस्तान अखबार में, दूसरा अमर उजाला में भी एक फोटो छपा है, किसान यूनियन के कुछ हमारे मित्र और आ, सनोज कुमार और ये अनुज कुमार, दो भाई जो भूमाफिया हैं, इनके द्वारा इनको भ्रमित करके किसान संगठन को, जिसमें और ये अमर दैनिक जागरण की खबर इस के माध्यम से मैं आपको दिखा रहा हूं। ये लिखा है, एक पत्र किसान यूनियन के द्वारा मेरे एक ज्ञापन दिया गया, तो मैं उनको ये आग्रह पूर्वक जवाब देता हूं कि इसमें आरोप लगाए गए हैं सनोज कुमार व अनुज कुमार, निवासी ग्राम ततारपुर गरबी के दो किसान भाइयों के द्वारा सलेमपुर गोसाई में कृषि योग्य भूमि खरीदी गई थी। शासन प्रशासन के आदेशानुसार भी क्षेत्रीय विधायक की दबंगई के कारण किसानों को अपनी जमीन पर काबिज न करा पाना, किसी भी सक्षम अधिकारी का विधायक के दबाव के कारण भूमि को पैमाइश न करा पाना। तो मैं पहला तो ये जवाब देना चाहता हूँ कि मैं एक गाड़ी से चलता हूँ और पूरे क्षेत्र में बिना किसी दबंगई के मेरी दबंगई को भी जानते हैं। यदि मैं किसी की भूमि पर कब्जा करता, यदि मैं किसी को गलत तरीके से मुकदमेबाजी कराता, उस पर मुकदमे लगाता, उस पर दबाव देता, तो दबा दबंगई निश्चित तौर पर कहीं पर दिखाई देती। लेकिन मैं कहता हूं और पूरे क्षेत्र में चुनौती देकर कहता हूं कि कहीं पर किसी एक की जमीन पर मैंने कब्जा किया हो तो मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से भी कहता हूं कि मुझ पर कार्रवाई करें। कहीं पर मेरा कोई कृत्य इस तरह का लगता है कि मैंने किसानों के अहित में कोई कार्य किया है तो मुझ पर कार्रवाई की जाए। अन्यथा जो भूमाफिया है सनोज कुमार और अनुज कुमार, यहाँ लिखा है कि भारतीय किसान यूनियन अराजनैतिक, ये साथ में कुछ लोगों के सिग्नेचर भी है यहाँ पर, इनको भ्रमित किया गया है। और मैं किसान यूनियन के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी से और यहाँ पर जो विजयपाल जी राष्ट्रीय उपाध्यक्ष जी हैं किसान यूनियन के, उनसे भी आग्रह करता हूं कि ऐसे लोगों को जो भ्रमित किया गया किसान यूनियन से जुड़े हुए, वो इस मामले को पूरा समझ लें, क्योंकि ये निर्णय माननीय न्यायालय का है। माननीय न्यायालय का सम्मान करते हुए ही जो कार्रवाई चल रही है उसी के अनुसार कार्य किया जाएगा। और मैं इस आदेश को भी आप सभी के सामने कॉपी भी दे दूंगा जो माननीय न्यायालय ने आदेश दिया है। और ये आदेश हुआ है ग्यारह आठ दो हजार बाईस को, इसमें 11 अगस्त 2022 को यह आदेश दिया गया। आदेश इस प्रकार है कि वादीगण द्वारा प्रस्तुत स्थगन प्रार्थना पत्र दिनांक आठ आठ दो हजार बाईस स्वीकार किया जाकर ग्राम सलेमपुर गोसाई तहसील धनौरा की भूमि खाता संख्या सड़सठ के गाटा संख्या तैतीस oblique one point nine nine five hectare में प्रतिवादी संख्या एक को विवादित भूमि में अवैध रूप से कब्जा करने एवं खुर्द-बुर्द करने व किसी भी प्रकार का निर्माण अथवा विक्रय किया जाने व स्थिति परिवर्तन इत्यादि करने से बाद के निस्तारण तक रोका जाता है। ये स्टे दिया गया था कि ना तो इसका बैनामा होगा, ना इसको खुर्द-बुर्द किया जाएगा, ना इसको किसी तरह की क्षति पहुंचाई जाएगी। और इसके साथ ही ये भी कहा गया कि उभय पक्ष मौके पर यथास्थिति बनाना सुनिश्चित करें, यानी कि दोनों पक्ष यथास्थिति बनाए रखें और इसमें कोई बैनामा भी ना कराएं। तहसीलदार धनौरा को निर्देशित किया गया है कि प्रश्नगत उक्त आदेश का अमल दरामद राजस्व अभिलेखों में कराना सुनिश्चित करें। जो इसका खसरा होती है खतौनी, उसमें भी इस आदेश को दर्ज कर दिया गया है, उसकी भी कॉपी आपको दिलवा दी जाएगी। लेकिन उसके बाद भी गलत तरीके से अनुसूचित जाति के एक व्यक्ति की परमिशन हुई जो भूमाफिया साठ गांठ करके जो करोड़ों का खेल मुझको भी मैनेज करने की कोशिश की विभिन्न माध्यमों से, लेकिन मैंने इससे इनकार कर दिया कि मैं इस तरह के जो भूमाफिया लोग हैं इनसे दूरी बनाकर रखता हूँ और भूमाफियाओं के साथ में कभी नहीं देता। खादर क्षेत्र में भी हमने कई सौ बीघे माफियाओं से भूमि खाली कराने का काम किया गया, लेकिन उसके बाद भी 27 अगस्त को इस स्टे के बाद बैनामा किया गया, बैनामा हुआ जो अवैध है इस कागज के अनुसार। मेरा किसी से कोई राग द्वेष नहीं है, लेकिन यदि मुझ पर आरोप लगाए गए तो मैं अपना पक्ष रख रहा हूं। और ये भी सोशल मीडिया के माध्यम से मुझे कागज मिला है, ये भी जो किसान यूनियन ने पत्र दिया ये भी सोशल मीडिया के माध्यम से और अखबार के माध्यम से मुझे ज्ञात हुआ कि आ, हमारे जो भारतीय किसान यूनियन अराजनीतिक के सम्मानित पदाधिकारी हैं वो मौके की स्थिति को दोनों पक्षों को सुन लें, उसके बाद ही कोई निर्णय लें। और सोशल मीडिया में भी ये कहा गया कि घर घेरेंगे, रोड घेरेंगे, तो मैं उनसे आग्रह करता हूं कि क्षेत्र में शांति व्यवस्था के लिए मैंने काम किया है और आपसे भी आग्रह है कि इसमें दोनों पक्षों को, उस पक्ष को भी और माननीय न्यायालय के आदेश को भी पढ़ लें, उसको देख लें, किसी भूमाफिया का साथ ना दें। यदि कोई भूमाफिया गलत कृत्य करता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई के लिए मैं भी उनके साथ खड़ा हूं, वो भी उसके साथ खड़े रहे हैं जो पीड़ित पक्ष है, जो माननीय न्यायालय का आदेश है और माननीय न्यायालय जो निर्णय देगा वो हम सबको मान्य होगा। और मैं साथ ही ये मांग करता हूं, उत्तर प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जी से भी मिलूंगा उनके पेपर्स को लेकर, डॉक्यूमेंट्स को लेकर, कि जो तहसील के प्रशासन ने, जिला प्रशासन ने जो गलत तरीके से परमिशन दी है उसका कैंसिलेशन हो। और इसमें आज उन लोगों ने भी अपना जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपा है दूसरे पक्ष में, पक्ष ने उन्होंने कहा है कि हमने बैनामा कैंसिलेशन के लिए डाला है, जो नियम विरुद्ध जाकर बैनामा हुआ जिसका दाखिल खारिज कर दिया गया और अब कब्जा करने के लिए भी बताया गया है, जो उन्होंने ज्ञापन दिया, जिस तरह से इनका ज्ञापन है उनका भी एक ज्ञापन है, जरा वो ज्ञापन भी दे दो मुझको। उन लोगों ने भी ज्ञापन दिया है, तो उन लोगों की भी मांग यह है कि हमारा बैनामा नियम विरुद्ध जाकर या जिन लोगों ने भी किया है इनकी जांच होगी और जो भी गलत लोग हैं, भूमाफिया लोग हैं, मैं जिला प्रशासन से भी कहता हूं कि भूमाफियाओं के खिलाफ कार्रवाई करें और मैं उनके साथ खड़ा हूं, पूरे जिले के अधिकारियों के साथ खड़ा हूं। मेरी सरकार की जो मंशा है उसके अनुसार मैं अपने कार्य को कर रहा हूं और आगे भी करता रहूंगा। हमारे किसान संगठन के लोग हैं, उनसे भी मैं कहता हूं कि कहीं यदि कोई लगता है कि अनैतिक कार्य है, कहीं पर कोई कब्जा कर रहा है, मैं बिल्कुल निश्चित तौर पर उनके साथ हूं। पिछले दिनों बेब शुगर मिल के लोगों ने एक सैनी समाज के किसान के जमीन पर कब्जा कर रहे थे रात को, तो उनकी बात को मैंने उठाया। तो मैं कहता हूं कि जहां जहां आवश्यकता पड़ती है मैं कार्य करता हूं। दूसरा आरोप इन्होंने जो ज्ञापन दिया है, इसमें दिया है कि इस सत्र का गन्ने का रेट सरकार द्वारा जारी नहीं करने के कारण माननीय विधायक का विधानसभा आवाज़ न उठाना। तो मैं उनको बताना चाहता हूँ कि किसानों के हित में मैं समय समय पर आवाज़ उठाता रहता हूँ और गन्ने के लिए भी मैंने आवाज़ उठाई है और ये निर्णय हमारी उत्तर प्रदेश सरकार लेगी। वो किसानों को लेकर बहुत चिंतित है और किसानों के हित में आय को दुगना करने के लिए समय समय पर कदम उठाती रहती है। तो मैं भी, मैंने भी ये मांग रखी और आज गन्ना मंत्री जी का भी स्टेटमेंट है न्यूज़पेपर के अंदर कि हम रेट बढ़ाकर और बहुत जल्द मूल्य को घोषित करेंगे। तो मैं उनको बताना चाहता हूँ किसान भाइयों को कि हमारी सरकार अति शीघ्र इस पर निर्णय ले रही है और किसानों के हित में कार्य करेगी। दूसरा, आवारा पशुओं को लेकर क्षेत्रीय विधायक के द्वारा कोई आवाज़ ना उठा पाना तो मैं उनको भी बताना चाहता हूँ कि सारे राजनीतिक संगठन, किसान संगठन सब परेशान थे। जब किसानों के पशु खुल खुल कर रात को चोरी होने के बाद पिछली सरकारों में, सपा सरकार में या बसपा सरकार में स्लॉटर हाउस में कटते थे, सब लोग परेशान थे, लोगों को गोलियाँ मार दी जाती थी। उस स्लॉटर हाउस को भी पशुओं को काटने के बाद ज़मीन में ब्लड डाला जाता था। उसको भी बंद कराने का काम मैंने किया और आगे भी जो संभव होगा, मैंने अपने क्षेत्र के सम्मानित भाई बहनों के लिए, अपने सम्मानित किसानों के लिए कार्य किया है। और अभी गौशालाओं के निर्माण के लिए भी हम लगे अभी माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ नौ तारीख को बैठक थी, मैंने गौशाला के निर्माण के लिए मांग की और हमारे यहाँ गौशालाएँ चाहे डींगरा, धनौरा, बछरायूं, गजरौला, ये गौशालाएँ यहाँ पर हैं, जनपद में और भी गौशालाएँ हैं। आवारा पशुओं के लिए जो बाहर घूम रहे हैं, उनको हम लोग गौशाला निर्माण कराने जा रहे हैं और सरकार इस सबको लेकर गंभीर है। और अभी खादर क्षेत्र में तिगरी में जो माफियाओं ने हज़ारों बीघे ज़मीन घेर रखी थी, उस सबको भी हमने चरागाह को खाली कराने का कार्य किया है और अपनी जनता के हित में, अपने क्षेत्र के हित में निरंतर मैं कार्य करता रहूँगा। मेरे मन में कोई किसी के प्रति ना राग है, ना द्वेष है और जो गलत लोग हैं निश्चित तौर पर उनके खिलाफ मैं आवाज़ उठाता रहूँगा। मेरी आवाज़ उठी, उठती रही है, लेकिन जो गलत लोग हैं, जो माफिया लोग हैं, जो गलत प्रवृत्ति के लोग हैं, मेरी छवि को धूमिल करना चाहते हैं, इस सब का आ, कोई प्रभाव पड़ने वाला नहीं है। और उसी का परिणाम है कि मेरे सम्मानित क्षेत्र की जनता ने मुझे दोबारा यहाँ से विधायक बना करके भेजा और मैं जैसे पिछले पाँच वर्ष में कार्य किया, जो पुल के निर्माण का हो, चाहे सड़कों का निर्माण का हो, बिजली के निर्माण का, बिजली घर के निर्माण का कार्य हो, आगे भी हम किसानों की और अपने क्षेत्र की जनता के सुख के लिए, उनके प्रयोग के लिए, यहाँ पर विकास के लिए, उनके दैनिक जीवन के उपयोग हेतु जो भी सरकार के द्वारा सुलभता पूर्वक सुविधाएँ उपलब्ध कराई जा सकती हैं, उस सब के लिए मैं निरंतर लगा हुआ हूँ। और दूसरे पक्ष ने भी आज ये ज्ञापन सौंपा है, अपनी मांग रखी है। तो मैं आपके माध्यम से मांग करता हूँ कि प्रशासन ऐसे माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई करे और ये सनोज कुमार जो और अनुज कुमार ने जो मुझ पर आरोप लगाए ये निराधार है और किसान यूनियन के भाइयों से कहना चाहता हूं कि किसी भूमाफिया के कहने में ना आए और वो ऐसे भूमाफियाओं की जांच कर लें, पूरे प्रपत्रों को देख लें, कोर्ट के आदेश को देख लें और जो दूसरा पीड़ित पक्ष है वो भी किसान है, उसकी भी बात को सुने और जो सही निर्णय वही निर्णय लें और अपने क्षेत्र में शांति व्यवस्था बनी रहे और जैसा सरकार चाहती है अभी प्रत्येक व्यक्ति के लिए कार्य हमारी सरकार कर रही है। तो मैं आपके माध्यम से ये कहता हूं कि भूमाफियाओं के खिलाफ चिन्हित करके पूरे जनपद भर में, धनौरा विधानसभा ही नहीं, पूरे जनपद भर में जो गलत तरीके से परमिशन हुई है, बैनामे हो रहे हैं, उन सबको निरस्त करें, उन पर कार्रवाई करें, भूमाफियाओं को जेल भेजें और महाराज जी से आग्रह कि बुलडोजर का प्रयोग करें और यहां पर भी एक संदेश दें कि माफिया इस भाजपा सरकार में, योगी राज में, मोदी राज में बचेगा नहीं और भूमाफियाओं का इलाज किया जाएगा। और निश्चित तौर पर मैं माफियाओं के खिलाफ जो मेरी छवि को धूमिल करना चाहते हैं, मैं आवाज निरंतर उठाता रहूंगा और गरीब भाइयों के साथ, गरीब किसानों के साथ, अपने क्षेत्र की जनता, सही लोगों के साथ हमेशा खड़ा रहूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद।